वजन घटाने के चक्कर में कहीं आप भी तो ज़ादा नीबू पानी ने पी देए क्योंकि अगर ऐसा है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है वैसे तो मौसम चेंच हो चुका है और इस बदलते मौसम में गर्मी से रहात पाने के लिए नीबू पानी एक बेस्ट आप्शन माना जाता है नो डाउट इसके कई सारे फाइदे हमारी वाड़ी के लिए होता है सो काफी लोग इसको पीना प्रेफर करते हैं स्पेशली गर्मियों में और जैसा कि ये मौसम है गर्मिया आ चुकी है सो हम मैंसे जादा तर लोग नीबू पानी पीते है बट क्या आपको नीबू पानी के नुकसान पता है प्यूंकि कोई भी चीज सही तरीके से यूज करने के लिए क्या उसकी मात्रा है, क्या उसका टाइम है, क्या उसके फाइदे है, क्या उसके नुकसान है ये सब हमें पता होना चुकी So फाइदे के बारे में I hope आप मैंसे जादा तर लोगों को पता है और हम भी एक वीडियो में डीटेल में डिसकस कर चुके है अगर अपने चेक आउट नहीं किया है तो जाके जरूर चेक आउट कर लें और आज के वीडियो में हम डिसकस करेंगे ऐसे साथ नुकसान मैं कहूंगी बड़े नुकसान जो कि हमारी बोडी को होने वाले हैं अगर हम जादा नीबू पानी पीते हैं तो नीबू पानी हमें कैसे पीना है, कितनी क्वांटिटी में पीना है, कितनी फ्रीक्वेंसी में पीना है ये हमें जरूर पता होना चाहिए तब ही हम नीबू पानी को अपनी बोडी के लिए हिल्दी बना सकते हैं सबसे पहला नुकसान नीबू में होता है सिट्रिक एसिड और वाइटामिल सी की हाई डोस और इसकी वज़े से हमारी बोडी में एसिडिटी भढ़ा देते हैं अब ये थोड़ा बहुत भड़ती है वहां तक तो ठीक है लेकिन अगर ये एसिडिटी जादा हो जाती है तो फिर हमारे डाजेशन में प्रॉब्लम होने लगती है कई बार हमें nausea वाली feeling होती है कई बार हमें vomit हो जाती है कई बार hard burn की feeling होती है सो जितने भी digestive issues है इसकी वज़े से हो सकते हैं अगर हम इसका overdose ले रहे हैं अब सबसे पहले हमें जानना जरूरी है कि इसकी overdose क्या है अगर आप दिन भर में 2-3 glass नीबू पानी पी रहे हैं वो चलेगा रिकमेंटेड नहीं है लेकिन चलेगा लेकिन तीन ग्लास से जादा बिलकुल भी नहीं पीना चाहिए क्योंकि फिर ये हमारे प्रॉब्लम क्रियेट कर सकता है सो सेफ साइड या तो आप एक ग्लास पी लें फिर 2 glass पी लें, maximum 3-4 तक आप जाने की कोशिश ना करें और अब हम बात कर लेते हैं इसके दूसरे बड़े नुकसान की जो कि है हमारे दातों के लिए अगर हम जादा acidic चीजें लेते हैं तो वो हमारे tooth enamel को damage करती जाती है और जब भी हम नीबू पानी पीते हैं वो especially हमारे दातों को touch करता हूँ अंदर जाता है सो हम जितनी बार पानी पी रहें उतनी बार हमारे दातों को ये नुकसान पहुचा रहा होता है उसके लिए हम एक काम कर सकते हैं आप जब भी नीबू पानी पी रहें, आप स्रौ से पीएं और नीबू पानी पीने के बाद थोड़ा सा साधा पानी ज़रूर पी लें इसका तीसरा बड़ा नुकसान जो कि हमारी किड्नी के लिए हो सकता है ये किड्नी स्टोन को बढ़ा सकता है, उनको फॉर्म कर सकता है क्योंकि नीबू में वाइटामिन C के साथ साथ ऑग्सलेट भी होता है और स्टोन के लिए ऑग्सलेट और कैल्शम ये दो चीजे होना बहुत ज़रूरी है कैल्शम अलरी हमारी बॉड़ी में होता है और ऑग्सलेट अगर हम नीबू से ज़ादा ले रहे हैं तो फिर क्या होगा, ये हमारी बॉड़ी में अक्यूमलेट होना शुरू हो जाए जादा नीबू पानी अगर हम लगातार लंबे टाइम के लिए पीते हैं तो ये हमारी हड्डियों को कम्जोर कर सकता है इसका पाँछवा बड़ा नुकसान जो कि माइगरेन से कनेक्टेड होता है जादा नीबू पानी माइगरेन को बढ़ा सकता है सो जिन लोगों को माइगरेन हैं वो लोग नीबू पानी कम पियें या फिर जिन लोगों को नहीं हैं उनमें होने के चांसे थोड़े से बढ़ जाते हैं और इसके पीछे कोई study, कोई research ये proof नहीं करती है कि इसका कोई direct connection है लेकिन still migraine और vitamin C को आपस में connected माना जाता रहा है और ये माना जाता है कि खटे फल migraine को बढ़ा देते हैं क्योंकि नीबू में tyramine होता है जो कि migraine से directly connected होता है So safe side आप नीबू के दो glass पियें उससे जादा ना पियें नीबू पानी का छटा बड़ा नुकसान ये हमारी body में dehydration के situation को create कर सकता है क्योंकि नीबू पानी हमारी body से extra water को निकाल देता है और अगर हम जादा नीबू पानी पियेंगे तो वो हमारी body से पानी को निकालता जाएगा और अगर हम जादा पानी नहीं पी रहें उस situation में हमारी body में dehydration हो सकता है और dehydration आप सब को पता है कितनी problematic situation होती है इसका साथवा बड़ा नुकसान ये हमारी body में iron के levels को बढ़ा सकता है क्योंकि vitamin C iron के absorption को बढ़ा देता है तो हम जितना जादा नीबू पानी पीएंगे ये हमारी body में iron को accumulate करने का काम करता जाएगा और जब body में जादा iron हो जाता है वो भी हमारे लिए बहुत जादा problematic हो सकता है I hope दोस्तों आपको ये साथो चीज़ें clear हो गई होंगी और अब आपको ये भी clear होगा अब लिमिटेड अमाउट में लिया जाए ये हमारी skin के लिए बहुत अच्छा है और ये हमारी weight loss में काफी जादा helpful है I hope दोस्तों आपको information useful लगी हो अगर लगी है तो प्लीज ये से like करें और share करतें अपने सारे दोस्तों के साथ और comment में बताना ना भूलें के आपको information कैसी लगी मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो में किसी और topic के साथ तब तक ले bye bye take care stay healthy and stay happy thank you so much